नमस्कार दोस्तों, मैं यूसुफ फिर हाजिर हूँ फार्मिंग के एक नए समस्या के साथ। बहुत सारे poultry फार्मर भाई को मैं देखता हूँ कि viral होने पे परेशान हो जाते हैं और नुकसान उठाते हैं, और बहुत का तो ऐसा होता है कि viral होने पे इतना नुकसान होता है कि उनको फिर से इस लाइन में खड़ा होने का हिम्मत ही नहीं होता है। तो आइए इस video के माध्यम से आप लोगों को मैं दिखा और बता रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस के दम पर कि सबसे पहले तो मैं viral को होने नहीं देता हूँ। अगर हो जाए तो मैं उसको जो है कुछ ऐसा स्टेप अपनाता हूँ कि कम से कम नुकसान होता है। तो चलिए इस video के माध्यम से आप लोगों को दिखा और बता रहा हूँ कि viral को सबसे पहले तो रोका कैसा जाए और अगर हो जाए तो उसको दूर कैसे करें, और अगर viral का अगर लक्षण दिखे तो फार्मर क्या-क्या सावधानी बरते कि नुकसान कम से कम हो और मैनेजमेंट में क्या-क्या बदलाव करे और कैसे अंदाज लगाए कि फार्म में viral का अटैक हो गया। तो आइए मैं आप लोगों को कुछ बताता हूं अपने अनुभव के आधार पर। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो ये जानिए कि viral बीमारी होता क्यों है और कैसे होता है। viral बीमारी जो है विषाणु का संक्रमण के कारण होता है और viral बीमारी कई प्रकार से होता है, जैसे रानीखेत, गैम्ब्रो, सीसीआरडी, आईबीएच वगैरह वगैरह जैसे अनेकों वायरस है जिनका संक्रमण के कारण ये बीमारी होता है, जो मुर्गियों में अटैक करता है और सबका लक्षण अलग-अलग प्रकार का होता है, जो कि आने वाले video में मैं एक एक करके बताऊंगा। इसलिए अगर आप पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो Johar Poultry यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल बटन को ऑन कर दीजिए ताकि कोई भी video आपसे मिस ना हो सके। हाँ, तो ये जानिए कि जब भी फार्म में viral का अटैक होता है तो दो प्रकार से होता है। एक विस्तृत रूप से, जिसमें एक साथ बहुत सारा मुर्गी एक साथ प्रभावित होता है, और वायरस कौन सा है और कौन सा वायरस अटैक किया है उस पर निर्भर करता है। उस समय मोर्टेलिटी बहुत तेज़ी से होता है। दूसरा दबे रूप में, इसमें अगर वैक्सीन अगर किया गया है और अगर बर्ड का इम्यूनिटी अगर स्ट्रॉन्ग है तो बहुत कम मुर्गी को अटैक करता है या धीरे धीरे करता है। लेकिन जैसे भी हो, एक फार्मर के लिए सबसे बड़ा चुनौती होता है एक फार्मर कैसे viral से बचे। तो दोस्तों मैं अपने अनुभव के आधार पर ये सलाह देता हूँ कि अगर अच्छा लगे तो ज़रूर आजमाएं। सबसे पहले ये जानिए कि viral का कोई इलाज नहीं है, पर होम्योपैथी के द्वारा इलाज किया जा सकता है, पर समय पर यह भी उतना कारगर नहीं होता है। सबसे कारगर उपाय है समय पर सामूहिक टीकाकरण ही सबसे कारगर उपाय होता है, इसलिए समय पर वैक्सीन जरूर लगवाएं। दूसरा है बायोसिक्योरिटी। जैसे कि मैं पहले ही आप लोगों को बता चुका हूं कि viral होने पर उसका कोई कारगर उपचार नहीं होता है, लेकिन बायोसिक्योरिटी के द्वारा बचा जा सकता है। इसलिए इस प्रकार बराबर फार्म में बी नाइन जीरो फोर या बिरकॉन एस या बाज़ार में बहुत सारा स्प्रे का दवा उपलब्ध है। इस प्रकार फार्म में वीकली स्प्रे इस प्रकार से करने से बचाव होता है। लेकिन अगर अगल बगल का फार्म में वायरल आ गया तो इस प्रकार से फार्म के बाहर भी स्प्रे जरूर करना चाहिए, क्योंकि वायरल का एकमात्र उपाय बचाव है। तीसरा, आदमी, फार्म में काम करने वाला आदमी अगर अगल बगल का फार्म में अगर विजिट करता है तो वायरल होने का काफ़ी संभावना रहता है। और चौथा, मुर्गी। दोस्तों, अगर एक ही फार्म में छोटा बड़ा मुर्गी अगर एक साथ रखे तो ये बीमारी हो सकता है। और सबसे ज़रूरी और इम्पोर्टेंट बात, और इस चीज़ को आप ज़रूर गौर कीजिए, सबसे बड़ा कारण जिससे कि वायरल बीमारी होना ही होना है, गौर कीजिएगा, मुर्गा बिक्री का गाड़ी। दोस्तों, इस प्रकार का बीमारी होने में सबसे बड़ा योगदान इस प्रकार का मुर्गा ले जाने वाला गाड़ी अगर फार्म के करीब अगर लाएंगे तो ये जानिए कि ये गाड़ी बीमारी का घर है और इसके साथ आने वाले कर्मचारी सारा बीमारी और वायरस और बैक्टीरिया को साथ लेकर घूमते, इसलिए गाड़ी और कर्मचारी को फार्म के एकदम नज़दीक कभी ना आने दें। मुर्गा दीजिए, बदले में बीमारी कभी ना लीजिए। उसके बाद आता है टॉक्सिसिटी। ये बहुत ही बड़ा कारण है वायरल या बैक्टीरियल रोग होने का। दोस्तों, टॉक्सिसिटी के कारण सबसे पहले तो मुर्गा कमज़ोर होगा, उसके बाद फार्म के अंदर जो भी वायरस या बैक्टीरिया एक्टिव होगा अटैक करेगा, क्योंकि कमज़ोर को सबसे पहले बीमारी अटैक करता है, ये आप भी जानते हैं। मैं खुद मेरा फार्म में इसका चपेट में आया था और मेरा काफ़ी नुकसान हुआ था, इसलिए हमेशा टॉक्सिसिटी से सावधान रहें। दोस्तों, पहले जो मैंने आप लोगों को दिखाया बताया, अगर उन सबको अमल करेंगे और सावधानी रखेंगे, इस प्रकार का समस्या कम से कम होगा। लेकिन अगर कभी हो भी जाए तो मैं अपने अनुभव के आधार पर कुछ स्टेप बता रहा हूँ, अगर करेंगे तो नुकसान कम से कम होगा और मोर्टेलिटी भी कम से कम हो सकता है। अधिकतर देखा गया है वायरल का संक्रमण चौदह दिन के बाद देखा गया है। अगर मुर्गा अचानक तेज़ी से बीमार होने लगे और स्वस्थ बर्ड एकदम स्वस्थ दिखे, बीमार बर्ड एकदम बैठ जाए, अचानक चूने की तरह बीट करने लगे, हरा बीट करने लगे, उसमें बुखार का लक्षण दिखे, उस समय तुरंत कोई भी इम्यूनिटी का दवा का प्रयोग करना चाहिए और डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए। खासकर बड़े बर्ड में अगर इस प्रकार का लक्षण दिखे तो बिना डॉक्टर का सलाह का कोई भी एंटीबायोटिक दवा का उपयोग कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि मैं अपने अनुभव के आधार पर ये कहूँगा कि अगर वायरल हुआ और आपने एंटीबायोटिक का उपयोग किया तो ये जानिए कि एंटीबायोटिक का उपयोग आग में घी डालने का काम करेगा। क्योंकि मैं अपने फार्मिंग करियर में मैं देखा हूँ कि गैमरो या रानीखेत या अन्य कोई वायरल होने पर जिसने एंटीबायोटिक का उपयोग किया उसका मोर्टेलिटी जस्ट डबल हो गया। इसलिए वायरल होने पर या उसका पुष्टि होने पर या आगे जो मैंने आप लोगों को बताया उस प्रकार का लक्षण दिखे तो बिना डॉक्टर का सलाह का खास करके बड़े बर्ड में एंटीबायोटिक का उपयोग करने में पूरी सावधानी बरतना चाहिए। दोस्तों, अगर डॉक्टर के द्वारा अगर वायरल का पुष्टि हो जाए तो स्प्रे रेगुलर करना चाहिए, क्योंकि वायरल का एक इंक्यूबेशन पीरियड होता है। मतलब वायरल होने पर तीन दिन सात दिन तक मोर्टलिटी होता देखा गया है। उसके बाद मृत्यु धीरे धीरे थमने लगता है, क्योंकि मुर्गा का शरीर उस वायरस के प्रति एंटीबॉडी बना लेता है। लेकिन आईबीएच में ये समस्या 21 दिनों तक देखा गया है और अगर आईबी हुआ, कहने का मतलब रानी खेत हुआ, तो फिर भगवान ही मालिक है, क्योंकि समझने तक काफ़ी मोर्टलिटी हो जाता है। इसलिए इसका सबसे कारगर इलाज है समय पर टीकाकरण। कहने का मतलब है कि फार्म में जब भी आप फार्मिंग कर रहे हैं तो समय पर टीका ज़रूर लगवाएं, चाहे बीमारी हो या ना हो। काहे कि होने के बाद इसका इलाज बहुत ही मुश्किल होता है और मोर्टलिटी भी काफ़ी होता है, ये तो खैर आप भी जानते हैं, और अगर नहीं जानते तो ये जान लीजिए कि वायरल का कोई इलाज नहीं है। समय पर उसका या समय से पहले उसका टीकाकरण ही सबसे प्रभावी इलाज है। दोस्तों, ये जो आप लोगों को मैंने दिखाया बताया, ये सारा मेरा काफ़ी सालों का अनुभव का सार है। अगर अच्छा लगे या कारगर लगे तो ज़रूर आजमाएं। और एक ज़रूरी बात, फार्मिंग में हमेशा टॉक्सिसिटी से सावधान रहे, क्योंकि टॉक्सिसिटी होगा तो वायरल या बैक्टीरियल रोग होगा। जो भी उस समय फार्म के अंदर मौजूद होगा, जो भी वायरस या बैक्टीरिया, वो तुरंत अटैक करेगा। तो दोस्तों, मेरा जानकारी भरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगे तो एक प्यारा सा लाइक ज़रूर दे, और लगता है कि ये जानकारी किसी और के लिए भी ज़रूरी है तो ये वीडियो को ज़रूर शेयर कर दे। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए समस्या के साथ। तब तक के लिए अलविदा।